दोस्तो मैं आपके लिए आज यह कैसा देशी चबदस्म नुस्का लाया हूँ जो के आप देखकर दंक रहे जाएंगे दोस्तो यह कोई नुक्सा नहीं नहीं है हमारे भारत वर्ष में बहुत पहले से ही इसका उप्यव होता है कि दोस्तों यह नुस्का दूद्ध रड़ी का मिचरन का है जो आप आपकी दाकत को दूबनी करने के लिए है जब आप विश्तर पे जाने से पहले यहनिकि संपुक करने से पहले अगर आप यह नुस्का अजमाएंगे तो आपको बहुत ही फाइदा होगा अपने सुने ही होगा दोस्तों कि दूद और हल्दी का मिजरन सुवागरत से पहले दिया जाता है तो दोस्तों ये काम कैसे करता है दोस्तों दूद की तासिर है जो बहुत ही गरम होती है और हल्दी में एंटी ओक्सिजन आता है इसलिए इससे बहुत ही थाकत आती है और गूड है जो हम खाने के साथ भी ले सकते हैं गूड से हमें बहुत ज़्यदा थाकत मिल दी है इससे क्या होता है कि अगर आप यह दूद पीएंगे अलदी वाला तो दोस्तो आपकी रखका जो प्रवा है बहुत ज़्यदा तेज हो चाल में दोड़ने लगेगा आपके हर अंग तेजी से काम करने लगेंगे तो इस दूद से पीने से आपके लिंग में टाइटनेस भी बहुती आएगी और आपके लिंग का साइज भी बढ़ेगा तो आएए आप मैं आपको दिखा देता हूँ किसे कैसे बनाना है तो इसके लिए यह गिलास दूद लेना है हमको तो दूद दोस्तों उबल के लाना है यानि की गर्म दूद करना है और जैसे ही दूद गर्म हो जाएंगे गिलास में भर के इतनी मार चमच गुड़ मिलाएंगे हादा से ज्यादा गुड़ और अल्दी दूद की मातरा में मिलानी है अगर आपका दूद का गलास जल्द पड़ा है तो थोड़ा और डालना है और इसको अच्छी तारा से हमें मिक्स करना है दूद के गर्म होने के कारण गुड़ है वो यसे जूद्च के साथ मिल जाएगा जो अच्छी तरह से मिल जाएं कि तो इसको थंड़ा होना देना है इसे ही आपको while HA crimes को इतना भी थंड़ा नहीं होना देना है आपको गर्म करने का बाद यह दो आध मिसरन करने के आधा घंटे पहले लेना है इस दूद को दोस्तों जब आप बिस्तर पे जाने वाले हो उसके आधा घंटा पहले ही लेना है तो दोस्तों यह नुश्का आस्माने से आपको बहुत ही फर्क वड़ता है